Hello everyone, welcome back to Num's recipe. आज मैं बना रही हूँ गेहूँ के आटे से एक स्वीट डिश। एक बिस्किट है ये ये बनाना बहुत ही आसान है। तो चलिए हम बनाना ही स्टार्ट करते हैं, देखते हैं कैसे बनता है। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, यहाँ पे मैंने लिया है टू टेबल स्पून ये तिल, वाइट तिल है ये। इसको हम करेंगे एक मिनट के लिए रोस्ट। सिर्फ एक मिनट के लिए हमको इसको रोस्ट करना है और फिर हम इसको एक प्लेट में निकालेंगे जब ये एक मिनट हो जाएगा फिर। तो ये देखिए हो चुका है रोस्ट। अब हम यहाँ पे लेंगे four to five tablespoon ghee, या आप oil भी ले सकते हैं। यहाँ पे मैं फाइव टेबल स्पून घी ले रही हूँ और इसमें मैं डालूँगी दो cup गेहूँ का आटा। तो पहले एक cup डाल रही हूँ मैं, फिर उसके बाद इसको थोड़ा मिलाएंगे, फिर एक cup डालूँगी मैं बाद में। तो यहाँ पे फिर से मैं एक cup और डाल रही हूँ और इसको हमको करना है सिर्फ सेवन टू एट मिनट के लिए हमको इसको करना है रोस्ट। इसको घी में थोड़ा सा हमको भूनना है। जब ये कलर चेंज हो जाएगा, इसका हल्का सा ब्राउन हो जाएगा, फिर हम इसको निकाल लेंगे एक प्लेट में। तो ये देखिए इसको लो टू मीडियम फ्लेम पे हम इसको भूनेंगे, इसको रोस्ट करेंगे। इसको भूनने का मतलब ये है कि ये काफ़ी अच्छे से खस्ता बनता है, बहुत ही सॉफ्ट बनता है। जब हम इसको बिस्किट बनाते हैं, मठरी बनाते हैं तो, तो इसको हमको थोड़ी देर के लिए बस हमको इसको भूनना है इस तरह से। और ये जब भून जाएगा इसको हमको ठंडा होने देना है, फिर हम इसको आटा गूँथेंगे इसका। तो इसको ठंडा होने देंगे। ये हो चुका है, हम फ्लेम बंद कर देंगे। और हम गुड़ से बनाएंगे तो यहाँ पे मैं एक cup गुड़ ले रही हूँ। इसको हमको डेढ़ cup पानी में या फिर एक cup पानी भी ले सकते हैं, उस पर आप हमको भिगा करके रखना है। तो ये जो गुड़ है वो बारीक वाला गुड़ है, तो ये जल्दी से घुल जाएगा।
इसको हमको रख देना है इस तरह से, घोल लेना है पानी में, एक कप पानी में एक कप गुड़। और यहाँ पे गेहूँ का आटा ठंडा हो चुका है जो हमने रोस्ट किया था, भुना था, इसमें हम तिल डालेंगे और थोड़ा थोड़ा करके हमको आटा गूँथना है पानी डाल करके। तो जो गुड़ वाला पानी है उसी से हमको गूँथना है क्योंकि हमको इसको मीठा बनाना है। आप चाहे तो शुगर भी, शुगर यूज़ कर सकते हैं गुड़ की जगह में। तो देखिए थोड़ा थोड़ा करके हमको इस तरह से डो तैयार करना है। ये आटा गूँथ करके तैयार हो गया है। अभी हम इसका बनाएंगे बिस्किट। तो हमको लेना है एक छोटा सा बॉल इस तरह से और इसको एक राउंड शेप देना है। और इसमें आप डिज़ाइन के लिए कर सकते हैं कुछ अपने तरीके से जो भी आप करना चाहें। तो मैं यहाँ पे जो हम छानने के लिए जो लेते हैं इस तरह से कलछा, उस पर मैं इस तरह से प्रेस कर रही हूँ तो एक डिज़ाइन बन जा रहा है। ये देखिए इस तरह से। इसी तरह से हमको सारा बिस्किट बना लेना है, फिर हम इसको fry करेंगे। तो oil गर्म करने मैंने रख दिया है। अभी हमको इसको मीडियम फ्लेम पे हम इसको fry करेंगे। बहुत कम टाइम लगता है इसको गोल्डन ब्राउन होने में, तो बहुत ही जल्दी से fry हो जाता है क्योंकि ये अंदर से भुना हुआ है तो इसको पकाने में ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा हमको और अंदर से अच्छे से पक भी जाएगा। तो इसको हमको गोल्डन ब्राउन होने तक इसको fry करना है। पलटा पलटा के हम इस तरह से इसको fry करेंगे और फिर हमारा बिस्किट बन कर के तैयार हो गया है। बहुत ही टेस्टी लगता है, आप ज़रूर इसको ट्राई कीजिए और बहुत ही जल्दी से बन जाता है और गेहूं का आटा हेल्दी भी होता है तो काफ़ी अच्छा है हेल्थ के लिए भी ये। तो आप ज़रूर इसको ट्राई कीजिए और मेरे वीडियो को प्लीज़ लाइक कीजिए, इसको शेयर कीजिए। ये देखिए ये fry हो चुका है तो हम इसको निकाल लेंगे एक प्लेट में। आप इसको 15 डेज़ के लिए स्टोर करके रख सकते हैं, ये ख़राब नहीं होता है। तो आप ज़रूर ट्राई कीजिए और प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। And thanks for watching my video. Bye bye.